Hello viewers, junior engineer YouTube channel से आपका स्वागत है। दोस्तों, R I R L India limited की तरफ से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया अंडरटेकिंग पे एक जॉब वैकेंसी निकला हुआ है डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की तरफ से। तो ये पूरा नोटिफिकेशन दिख रही हो, advertisement number, requirement post of various post of non union Z sorry super supervisory trainee post of freshers grade, यानी आपका फ्रेशर्स रिक्रूटमेंट होंगे। तो यहाँ पे applic open the date online registration application, ये तीस तारीख तीस अक्टूबर आपका निकलेगी और इसका जो लास्ट डेट है वो चौदह नवंबर है और लास्ट डेट ऑफ पेमेंट यानी पेमेंट करने का डेट भी चौदह नवंबर है। तो ये देख देख पा रही हो एप्लीकेशन का लिंक, ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाल दूँगी, तो देख लेना। तो यहाँ पे कौन कौन एलिजिबल है सुपरवाइ सुपरविस्टरी सॉरी इन ट्रेनिंग के लिए। डिसिप्लिन ऑफ ग्रेजुएट ट्रेनिंग मांगा गया है। डिसिप्लिन ग्रेजुएट ट्रेनिंग के लिए थ्री वैकेंसी है। ग्रेजुएट ट्रेनिंग एचआरए के लिए चार वैकेंसी है। Diploma trainee civil mechanical electrical and chemical इस तीनों चारों ब्रांचों में थर्टी सेवन आपका वैकेंसी निकला हुआ है। ट्रेनी जियोलॉजिस्ट पे, पेट्रोलॉजिस्ट की तरफ से आठ वैकेंसी निकला हुआ है और ट्रेनिंग केमिस्ट्री यानी चार वैकेंसी। ये ग्रेड पे जो है कौन कौन सी लीडेड मंथली स्टाइपेंड मिलेगा आपका thirty seven thousand two hundred rupees plus company accommodation H R A and cash in non ability of company. यहाँ पे ग्रेड पे वन यानी ग्रेड स्केल पे union successful complete complication training आपका ट्रेनिंग देने के बाद भी आपका ये परमानेंट जॉब मिलेगा आपका ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ मिलेगा, लेकर साठ हज़ार सॉरी सिक्सटी एट थाउजेंड रुपीज़ भी मिलेगा। मैक्सिमम एज लिमिट मांगा गया है ट्वेंटी सिक्स ईयर्स और यहाँ पे ट्रेनिंग एम्प्लॉयमेंट दिए जाएगी। और यहाँ पे रिजर्वेशन की तरफ से यूआर के लिए टोटल टोटल ट्वेंटी टू वैकेंसी है, ईडब्ल्यूएस के लिए चार वैकेंसी है, ओबीसी एनसीएल के लिए फिफ्टी, फिफ्टीन वैकेंसी है, एससी के लिए नौ वैकेंसी, एसटी के लिए चार और पीडब्ल्यूडी के लिए दो, ठीक है। तो यहाँ पे फिजिकल रिक्वायरमेंट मांगा गया है तो देख सकते हो। और डिसेबल सुइटेबल फॉर जॉब्स, यानी आपका ये देख लेना। और एक्सपीरियंस, बिल्कुल भी एक्सपीरियंस की ज़रूरत नहीं, आप फ्रेशर हो तो एलिजिबल हो यहाँ पे, तो काफ़ी बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो ये देख लेना, पूरा का पूरा तो बता दिया, पर टोटल जो एज रिलैक्सेशन आपको मिलेगा वो E W S unreserved category बच्चों के लिए नहीं मिलेगा। O B C N C L के तीन साल छूट मिलेगी, एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर और पी डब्ल्यू बी डी के लिए टेन ईयर और S T S C ten N C L O B C N C L के लिए। तो ये देख लेना। और फाइव रियंस और यहाँ पे application mode of written test होगा। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो mode of selection written exam होगा, फिर आपका C B T one, C B T two होगा, फिर मेडि सॉरी मेडिकल भी हो सकता है। Paper one consist objective type question होगा, प्रोफेशनल नॉलेज डिसिप्लिन रिलेटेड, यानी आपका नॉन टेक्निकल और टेक्निकल भी मिलेगा। मार्क्स ईच, यानी आपका O B C N C L के लिए, यू आर के लिए thirty percent marks each paper one के लिए शायद सी बी टी वन। और रिटन टेस्ट मुंबई, नागपुर, भुवनेश्वर, यहाँ पे आपका जाने को मिल सकता है। और सिलेक्टेड कैंडिडेट भी। और यहाँ पे application fees twen sorry fifty fifty hundred rupees only यहाँ पे। तो एप्लीकेशन लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाल दूँगी, तो वहाँ पे जाके देख लेना। तो वीडियो को अच्छे लगे ऐसे ऐसे ही जॉब पाने पाने के लिए, ऐसे ही जॉब अपडेट पाने के लिए हमारे टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो। और वीडियो को अच्छा लगा तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, एक लाइक कर देना, क्योंकि एक ला, आपका लाइक में मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने में। और अगर कुछ सवाल है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हो। Thank you for watching this video, thank you everyone. और क्षमा चाहती हूँ, क्षमा चाहती हूँ कि अगर वीडियो में कोई गलती हो तो मेरे को बोल देना, मैं सुधार दूँगी, ठीक है। शायद मैं तो उतना अच्छा यूट्यूबर भी नहीं हूँ और होना भी नहीं चाहता, जितना हो सके आपका हेल्प करेंगे। और अगर कुछ गलती हो गया शायद, यानी मैन तो ही गलत करते हैं, कोई नहीं। Thank you.